पाठ बारह, मुहावरे। नीचे लिखे वाक्य को पढ़िए। नमन अपनी माँ की आँखों का तारा है। आज गरिमा फूली नहीं समा रही है। करण ने लड्डुओं पर हाथ साफ़ किया। जरा सोचो, क्या कोई आँख का तारा हो सकता है? नहीं। क्या कोई फूल सकता है? नहीं। क्या कोई लड्डुओं पर हाथ साफ़ कर सकता है? नहीं। ऊपर दिए गए वाक्यों का विशेष अर्थ है। पहले वाक्य में आँखों का तारा का अर्थ है बहुत प्यारा होना। दूसरे वाक्य में फूला ना समाना का अर्थ है बहुत खुश होना। तीसरे वाक्य में हाथ साफ़ करने का अर्थ है समाप्त करना। मुहावरों के प्रयोग से भाषा अधिक सुंदर, रोचक और प्रभावशाली बन जाती है। ऐसे शब्द समूह जिनका प्रयोग किसी विशेष अर्थ के लिए होता है, मुहावरे कहलाते हैं। कुछ मुहावरे तथा वाक्य प्रयोग। एक, मुँह में पानी आना, ललचा जाना। रसगुल्ले देखकर मेरे मुँह में पानी आ गया। दो, आसमान सिर पर उठाना, बहुत शोर करना। कक्षा में अध्यापिका के न होने पर बच्चों ने आसमान सिर पर उठा लिया। तीन, पेट में चूहे कूदना, बहुत भूख लगना। बहुत देर तक खेलने के बाद नकुल के पेट में चूहे कूदने लगे। चार, पीठ थपथपाना, शाबाशी देना। नेक काम करने पर सब लोगों ने मनोज की पीठ थपथपाई। पाँच, लाल पीला होना, बहुत गुस्सा होना। कमल छोटी छोटी बातों पर लाल पीला हो उठता है। छह, घोड़े बेचकर सोना, निश्चिंत होना। काम पूरा हो जाने पर नवीन घोड़े बेचकर सो रहा है। कमर कसना, तैयार होना। परीक्षा के समय सीमा कमर कसकर तैयार हो गई। नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना। पुलिस को आता देखकर झगड़ा कर रहे लोग नौ दो ग्यारह हो गए। अंगूठा दिखाना, साफ़ मना कर देना। मनीष ने जब मदद मांगी, तब जतिन ने उसे अंगूठा दिखा दिया।
दस। अंधे की लाठी बेसहारे का एकमात्र सहारा। श्रवण अपने बूढ़े माता-पिता के लिए अंधे की लाठी था। अन्य मुहावरे, अर्थ। कान भरना, चुगली करना। आँखों में धूल झोंकना, धोखा देना। नाक में दम करना, बहुत परेशान करना। कान पर जूं ना रेंगना, असर ना होना। घी के दिए जलाना, खुशियाँ मनाना। भीगी बिल्ली बनना, डर जाना। छाती से लगाना, बहुत प्यार करना। आग बबूला होना, बहुत गुस्सा होना। होश उड़ जाना, डर जाना। मुँह की खाना, हार जाना। आओ दोहराएँ। मुहावरे विशेष कथन होते हैं। यह वाक्य के अंश हिस्सा होते हैं। ये भाषा को रोचक व सुंदर बना देते हैं।